शंकरलाल मुरली धर मैमोरियल सोसाइटी ने वाशिक उर्दू शाइरी 55 बज्म ए मुशाइरा का गर्व से आयजन किया स्वर्गय सर शंकरलाल शंकर और स्वर्गय लाला मुरली धर शाध को श्रध्धांजली अपित करते वे उत्सव स्थान था सर संकरलाल ओडिटोरियम शंकर शाद मुशाइरा एक गती शील मंच के रूप में काले करता है जहां देश भर की कवी अपने खुबसूरत कलाम पेश करने और विचार शील गती वीडियो में सनलगन होने के लिए खटा होते हैं चर्चाएं इस वर्ष के कार्टम में जावेदक्तर प्रोफेसर वसीम बरेल भी जैसे प्रतिष्टित कव्यों की उपस्तिती के साथ गीतात्मक प्रतीबा का शांदार प्रदर्शन हुआ चीन काफ निजाम, अजहर इकबाल, नोमान शोक, डॉक्टर नुसरत महंदी और डॉक्टर मीनू बक्सी अन्य प्रसिद हरस्तियों में शामिल है उपस्तित लोगों ने एक मनमोग शाम का अनंद लिया कवीता और शोहार्द से भरपूर उर्दू भाशा की सुन्दर्ता और शक्ति का अनुभव करने का एक अनूठा अफ़सर प्रदान करता है 1954 ने शुरू हुआ यह वार्शिक्स मुशारा भारत के प्रसिद कव्यों के लिए एक प्रमुखमंच बन गया है पिछले एक दसक में इस घटना ने भू राजनेतिक पर काबू पा लिया है चुनौतियां पाकिस्तान और विद्रिजों से सम्मलित उर्दू कव्यों की भागिदारी का स्वागत सद्यो पुरानी ये परंपरा संद्रक्षन में महत्पूर्ण भूमिकान निभाती है और भारतिय उप महद्वीब के संस्क्राथिक समवर्धन में योगदान देने वाले उर्दू साहित्य की सम्रिद विरासत का जश्न मना रहा है शंकर श्याद मुशायरा इसको डिसीम मुशायरा भी कहा जाता है बिसिकली दविस्तान दिल्ली की जो अद्बी रिवायते हैं उनका अमीन है और ये ट्राडिशन में खाल से कई नसलों से चली आ रही है और अदब की जैसी आबियारी बी-सीम गोप कर रहा है या शंकर शायद मुशायरा कर रहा है वह राकतान उसकी पजीराई होनी चाहिए और मैं मुझाविबाद बेश करता हूँ कि इस कदर कामियाबी के साथ ये मुशायरा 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 और दूसरा आज दिल्ली में तकरीबां तीन बड़े फैस्टिवल थे उसके बादाजूद और ट्रियंग में कहीं बैटने की जगा रही थी इतनी कसीर ताजाद में लोग आये थे ये गवाहिद देता इस बात की कि डीसीयब मुशायरा या शंकर शायद मुशायरा दबिस्तान दिल्ली में किस कदर मकबूल है पेशका शोर ओडियंस के लिए क्या पुछ कहेंगे ये मतलब एक खास तरह की ओडियंस थी हर अच्छे शेर पर दाद दी उन्होंने बहुत सुखन फहम लोग आई हुए थे अच्छे शायर तो कोई भी बूलाए लेकि अच्छी ओडियंस बुलाना कमाल होता है और ये मादव भी ओडियंस को यहां बुलाया जिन्होंने हमें बहुत महबतों से बहुत खलूस से नवाजा और बहुत अच्छे से शायरी सुनी एक छोटी सी कोई शायरी जो आप दस्कों के लिए मुझा है ये खाफ है कि रगों में लहू न जम जाए ये खाफ है कि रगों में लहू न जम जाए तुम्हें गले से लगाया नहीं बहुत दिन से शुक्रिया अदाब ये 2019 में ऐसा मुझारा हुआ था जैसा आज हुआ है पिछले बरस कुछ मुझारे कई मुझारे थे कुछ शादियां भी थी पिछले साल तो कुछ सामाइन दोर से कम रह गया थे लिए इसमार बहुत अच्छा मुझारा हुआ और आखिर दर लोग बैठे है तो मैं इसे यादगार मुझारा का हुआ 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 है तो साल बर के लिए कैसा रहेगा यह साल देखिए अब यह इवेंट्स जो है ना थोड़े थोड़े से मतासिर होंगे क्योंकि इलेक्शन का साल है तो अब कोड़ अफ कंड़क लगेगा और दफाह 144 लगेगी तो होंगे लेकिन बाराल इलेक्शन के बाद फिर यही माहल बनेगा और हिंदोस्तान तो संस्कृतियों का संग्रम है तो यहां हमेशा अब तो पहले से बहुत ज्यादा होने लगे फेस्टिवल बड़ गए हैं महुत्साब हो रहे हैं इसके अलावा मैं समचता हूं कि कभी समे मिलन और मुशायरों की तदाद जो है वो बड़ी है और बढ़ती हो आएगी क्यूंकर लोग आर्ट्स की तरफ शायरी की तरफ और शायरी की तरफ खासत तौर से बहुत तेजी से आ रहे हैं एक्टरेक्ट हो रहा हैं इसकी तरफ और उन्हें इसमें इंटेलेक्शुल केप यहीं जुनून यहीं एक खाब मेरा है वहां चराख जलादू यहां अंधेरा है। बुक्तरिकली मेरा नाम सागर सेतिया है और हमएनस पुप्लिशर से हैं तो मुझे हैं से इनमिडेशन मिला था एक यहां से दरब तरह दो कौफी सारे बड़े लोग अल्यों तो इस तरीके का मुछायर हो अज कर देना है ऐलना आज कर देना करना इसे मुछायर हो ना। गूर विसद्धिति कर द दे दोग तो लोगों करें तो लोगो आज भी जान है मुषायरे को सुनते है him तो इत में बड़े बड़े शायद को बुलाना कर ना आप लोग कितना था यह अप लोगो किसा था अप लूगों के सी मैलेज़ किया है करने वाले RCM है क्योंकि यह बोट टाइम से करते हा रहे हैं 1955 से चलता हा रहा है तो लेडी बहुत सारे इवेंट कर चुगे हैं तो मुझा है देखते हैं आपको कैसा परस्नली फील हुआ है परस्नली बहुत अचा फील हुआ अगर इनको लाइव देखना जिने आम टीवी में देखते हैं फिर डिजिटली देखते हैं कभी बहुत पुराने लोग है तो इनके जो वर्ड्स हैं मेरे ही साब से कहीं है कहीं आने वाले जो यूथ है उनकों कापी अफेक्ट आलते हैं आप कुछ कर लेते हैं तो तब ही हम यहां तक पहुँच पाया है वहना इतनी देया तक बैठना सबके बसका बात नहीं होता है ठीक थैंक यूद्ट